Hello friends, welcome back to my channel, Shaina Goyal I hope आप सभी की exams की preparation अच्छे से चल रही होंगी friends So आज की वीडियो में हम एक बहुत important बात को discuss करने वाले हैं That is the best way to attempt your paper ठीक है, इसमें हम काफी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं कि आपको paper को attempt किस तरह करना है कितने questions आपको attempt करने हैं, कितनी आपको sheets मीलेंगी ठीक है, paper में कितनी sheets होंगी, कितने pages पर आपको long answer करना है short answers किस तरह से करने हैं ठीक है, यह सारी चीज़े complete हम इस वीडियो में discuss करने वाले हैं तो वीडियो को एंग तक जरूर देखे इसको बिल्कों भी skip ना करें, क्योंकि बहुत important है यह इसी पर आपके marks depend करते हैं दिखे, पढ़कर हर कोई जाता है, लेकिन depend करता है कि आप लिखते किस तरह से हैं, किस तरह से आपकी paper presentation होती है ठीक है, उस पर आपके marks depend करते हैं अगर आप मेरे चानल पर नहीं है, तो इसे सब्सक्राइब कर लीजे और साथ में क्लिक कर देबल आइकन पर तो गेट नोटिफिकेशन अफ माइ लेटेस्ट अपलोड़्स सबसे पहले देखे हम चाहते हैं कि हम पेपर कितनी अच्छी preparation की है तो हम चाहते हैं कि हम इस तरह से लिखके आएं कि हमारे marks भी बहुत अच्छे आएं ठीक है तो देखे सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपके paper या तो देखे 70 marks का होता है या होता है वो 35 marks का ठीक है भी 4 questions होते हैं और यह section C होता है compulsory section जिसमें आपको 10 short questions दिये होते हैं clear अब अगर बात करें 35 marks के paper की तो इसमें भी होते हैं 3 sections इसमें 2 questions दिये होते हैं B में भी 2 questions होते हैं और C section होता है आपका short questions का जो compulsory section है और इसमें आपके होते है 5 short questions clear है अब दीखे section A में से आपको 4 questions दिया है लेकिन आपको करने सिरफ 2 होते हैं तो सबसे पहला आपका main point यहां पर क्या आता है कि इन 4 questions को आप अच्छे से read करें अच्छे से read करने के बाद यह देखें कि आपको कौन से 2 प्रॉपर आते हैं यह question choose करना बहुत important है कि सही question choose करना कि आपको कौन सा आता है ठीक है तो अगर मालीजी आपको जो भी question सही से आता है तो पहले तो उसका जो question number है like आपको second question अच्छे से आ रहा है तो आपने यहां पर one नहीं लिखना कि आप अपनी copy का first question attempt करें आपनी answer number 2 लिखना है clear तो यह numbering बहुत important है उसके बाद यह जो section आप लिखते है कि कौन सा आप section attempt कर रहे हैं यह भी बहुत important है section और answer number यह इतने important है कि अगर आपने बाकी सब कुछ सही लिख दिया यह एक number आपने गलत लिख दिया आपका पूरे के पूरे 10 number गए समझो ठीक है clear है यह चीज़ अब देखे हम देते कि अगर हम long question short question की बाद करें तो सबसे पहले हमारे पास जो answer sheets होती है आप कितने pages आपके पास होते हैं लिखने के लिए that is 36 pages आपके पास available होते हैं जिस पर आप अपना paper लिख सकते हैं ठीक है तो अब अगर हम 70 marks के paper की बात करें उसमें आपको 36 pages हैं आपके पास तो आपने उसमें long questions कितने attempt करने हैं 2 A section में से और 2 आपने करने हैं B section में से यानि कि 4 long questions आपने लिखने हैं clear तो short questions आपके पास कितने हैं 10 और आपके पास shields कितनी हैं 36 तो यह चीज़ आपको पहले ध्यान में रखकर चलना है कि जो long questions हैं यह 5 या 5 and half ठीक है यह तो 5 pages पर on up चाहिए यह आपका 5 page पर यह long question हर long question आपका complete हो जाए ठीक है देखे अगर आप 5.5 की average लेकर भी चलते हैं तो अगर हम हमारे बास 36 pages है 5 pages पर आपका 1 question आता है तो 4 question आएंगे 20 pages पर चलिए माल लीजिए आपके आ रहे हैं 22 pages आपने इसमें use कर लिए हमारे बाकी कितने रह गए 14 pages हमारे पास रह गए है short questions के लिए तो short question दीखिए कुछ question ऐसे होते हैं जिसमें सिरफ आपके पास definition पूछी होती है meaning पूछा होता है तो उसको आप बहुत ज्यादा खीचना नहीं है उन questions को clear वैसे भी short question में क्या है आपको to the point लिखना होता है कोई आपको starting नहीं लिखनी कोई conclusion नहीं लिखना ठीक है जिस तरह से हम long question में लिखते हैं तो short question अगर आपके 10 है तो आप 1.5 page पर एक short question आपना समझ के चलिए अगर किसे में meaning या definition है तो वो आप 1 page पर लिख सकते हैं अगर थोड़ा सा कोई different question है तो उसको आप 1.5 page पर लिख सकते हैं ठीक है तो 1.5 page के according अगर हम बात करें तो यह कितने pages हो गए 15 pages तो कोई question आपका आएगा 1 page पे तो कोई 1.5 page पे तो as an estimate आपके जो 14 pages हैं यह pages सारे cover भी हो जाएंगे और कोई waste भी नहीं जाएगा और marks तो आपके अच्छे आएंगे क्योंकि आप paper बहुत अच्छे से present करने वाले हैं देखते जाएए अब हमको long question किस तरह से करने हैं तो देखिए long question जैसे हम 5.5 page का करते हैं तो सबसे पहले आपको देनी होती है इंट्रोडक्शन जो भी topic आपसे पूछा जाता है ठीक है तो उसके related आपको सबसे पहले उसका एक introduction देनी है ठीक है introduction देकर फिर उस चीज़ का meaning meaning definition तो देखिए इसमें जो definitions है न वो बहुत important होती है दो या तीन writers के आपको definition पका ही learn करके जानी है ठीक है और प्रॉपर से लिखना की है किस person ने ये definition दी है तो उसके बहुत marks होते हैं हर चीज के marks divide की होते हैं question में ठीक है तो definitions लिखने के बाद आपका अगर उसमें जैसे for example characteristics पूछी है किसी चीज की तो उसको आप थोड़ा flow chart flow chart के form में show कर सकते हैं like यहां पे आपने लिख दिया characteristics और इसमें आपने इस तरह से characteristics इसके सारी show कर दी यहां फिर आप tree type structure इसका बना सकते हैं जैसे इस तरह से आप इसकी notes show कर सकते हैं कि यह इसकी characteristics हैं इस तरह से कुछ तो flow chart के भी marks होते हैं अगर आप diagram draw कर सकते हैं ठीक है तो यह चीज इंक्लूड जरूर करें flow chart diagram या any graphical representation जो आप अपने quotient के related कर सकते हैं यह बहुत scoring होती है यही आपका paper का जो presentation है ना different बनाती है उस इसको present तो देखो लिखो तो हर कोई देता है material हर किसी के पास होता है लिखने के लिए लेकिन the way you present your paper matters the most ठीक है flow chart बनाने के बाद आप each point को अच्छे से explain करेंगे ठीक है अब जब आपका question यह सारा complete हो गया हमने start कहां से किया था introduction से तो end हम कहां पे करेंगे conclusion से यह बहुत जरूरी है first is introduction and end हमने करना है conclusion के साथ तो आपको सीधा heading देने के जरूरत नहीं है कि conclusion हम लिखने वाले है जैसे आप heading नहीं देंगे कि introduction हम लिखने वाले है यह सिरफ मैं आपको बता रही हूँ कि यह चीज़ें आपने लिखनी है यह चीज़े heading नहीं देनी आपने तो conclusion में आप क्या लिख सकते है at the end we can say that so finally we can conclude that यह चीज़े लिखकर आप पूरे question में जो आपका निचोड है question का ठीक है उसको four to five lines में आपने complete कर देना है question यहाँ पे the end कर देना है ठीक है तो हर long question आपका इसी तरह से attempt होगा तो अगर आपने इस तरह से attempt किया with flow charts and proper representation तो आपके number आने से कोई नहीं रोख सकता अब बात आती है short questions की long question हमने discuss कर लिए लेकिन जो short questions है तो इनके लिए भी जैसे आपका short questions होता है तो इसके further parts होते है nine का first part second part एक चीज़ मैं आपको बता दूँ आपको कोई भी question चोड़कर नहीं आना है इस paper में क्या आपकी negative marking है नहीं है न तो अगर आपका concept paper का clear है आप हर subject का first chapter अच्छे से read करें उसमें आपका जो concept है वो clear हो जाएगा तो कोई भी question आते है आपको जो भी उसके बारे में मालूम है वो जुरूर लिखियाए और कोई भी part आपको उसका miss नहीं करना क्योंकि अगर आपने कोई part miss कर दिया तो chances ये भी होते हैं कि आप जो next part next number लिखने वाले हैं for example आपको third part नहीं आता उसको ये दिखिया अगर आपका suppose curriculum development का paper है तो naturally curriculum syllabus ठीक है इन चीजों के related हैं आपको कोई ने कोई question पूछा जाएगा तो आप थोड़ी curriculum की introduction कुछ इस तरह से इसमें लिखकर आ सकते है ना उसको blank मत छोड़ना clear तो ये सारे questions आपको एक या एक से देड़ पेज के बीच में attempt करने है इससे ज्यादा मत करना वरना आपके जो sheets है वो खतम हो जाएंगे और question आपका चूड़ जाएगा और time management बहुत important है दिखिए अगर आपके पास 3 घंटे का time है तो 2 घंटे तो समझ लीजे आपके जाएंगे long questions में और 1 घंटा आपका जाएगा short questions attempt करने में estimate लगा के चलें कि आपके पास 25 minutes में आपका एक long question complete हो जाना चाहिए क्योंकि 5-10 minutes तो ऐसे हमें question decide करने में या so on कुछ इस तरह से लग जाते है ठीक है तो 25 minutes में आपका एक long question complete होगा बस ये देख लो कि time जब आपका एक घंटा रह गया समझ लो कि आपका short questions करने का time जो है तो start हो गया अगर आप late करेंगे तो आपके 10 short question complete नहीं होगे clear तो ये तो थी 70 marks के पेपर की बात अगर हम बात करते हैं 35 marks के पेपर की तो इसमें long question short question का pattern same रहेगा time management इसमें क्या है इसमें हमने एक question करना है इसमें भी एक question करना है तो समझ लो एक घंटा आपका long question करने में जाएगा और जो बाकी के 30 minute बचे हैं 30 या 35 minute आपके पास बचने चाहिए वो जाएंगे ये short questions attempt करने में clear है और जो short questions है इसको आपने बिल्कुल to the point explain करना है एक या date page से ज्यादा नहीं करना है clear सिरफ presentation भी matter नहीं करती है दीखिए बच्चों कहीं क्या करते हैं कि बहुत अ points cover होनी चाहिए उसमें So I am sure ये सारी चीजें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी और helpful रहेंगी ये चीजें exam time पर भी और थोड़ी सी पहले भी इस चीज की practice करके देखो एक आधा question जो topics में already आपको करवा चुकी हूँ उसका answer लिखकर देखो इस pattern के according ठीक है So friends video helpful रही होई से like and share कीजे see you in the next video till then keep watching